हेलो स्टूडेंट, आज हम एक्टिविटी 1 का क्वेश्चन नंबर 4 करेंगे। देखो इधर, there are two glasses of milk on the table. कहते हैं एक टेबल के ऊपर दो ग्लास पड़े हैं मिल्क के। The first glass has 285 millilitre milk and the second glass has 355 millilitre milk. कहते फर्स्ट ग्लास में इतना मिल्क है और सेकंड ग्लास में इतना। Which glass has more milk and by how much. कहते किस ग्लास में ज़्यादा मिल्क है और कितना मिल्क है। तो हमें तभी पता चलेगा जब हम दोनों को माइनस करेंगे तो हमारे पास डिफरेंस आएगा, जो वो मोर मिल्क निकल जाएगा और कितना, किस में कितना ज़्यादा है वो भी हमें पता चल जाएगा। वैसे तो हमें पता है कौन से ग्लास में है, सेकंड ग्लास में। कहते सेकंड ग्लास में फर्स्ट ग्लास से कितना ज़्यादा मिल्क है, तो हम दोनों को माइनस करेंगे तो वो आ जाएगा, मोर मिल्क आ जाएगा हमारा। देखो आप वर्ड प्रॉब्लम ऐसे लिखोगे। Question number 4, milk in second glass, क्योंकि माइनस करना है तो माइनस में जो बड़ी इक्वेशन ऊपर लिखेंगे तो उसकी जो लाइन है उसको भी ऊपर लिखोगे आप। Glass 355 millilitre, milk in first glass 285 millilitre, दोनों को माइनस किया, मोर मिल्क आ गया 70। तो आंसर क्या लिखोगे, second glass has more milk by 70 millilitre. तो आप इसको ऐसे करोगे। यस, अब हम करेंगे measurement of length. तो अब हम मीटर और सेंटीमीटर लेंगे। सबसे पहले जो लेंथ है ना, हम उसका मेजरमेंट करते हैं मीटर और सेंटीमीटर से। जैसे मान लो कोई भी बड़ी चीज़ है ना, उसका हम मेजरमेंट मीटर में करते हैं, छोटी सी चीज़ का मेजरमेंट हम सेंटीमीटर में करते हैं। ओके, जैसे मान लो कि मतलब हाइट ऑफ my height या हाइट ऑफ बॉय, तो उसका मेजरमेंट हम किस में करेंगे, मीटर में। जैसे लेंथ ऑफ बुक, बुक की लेंथ का मेजरमेंट हम बुक की लेंथ का मेजरमेंट किस में करेंगे, सेंटीमीटर में। हाइट किस में करेंगे बॉय की, मीटर में। ओके, अब देखो, और कहीं भी डिस्टेंस, जैसे the distance between Delhi and Allahabad is 663 kilometre, मतलब किसी शहर का रोड का डिस्टेंस, जैसे यहाँ से, जैसे धारीवाल से पठानकोट का डिस्टेंस का जो मेजरमेंट है वो हम किलोमीटर में करते हैं। किसी भी रोड की लेंथ का डिस्टेंस हम किलोमीटर में करते हैं। ओके यस स्टूडेंट, अब हम एक्टिविटी 2 करेंगे, बुक में ही करना है ये आपने।
तो इसमें आपने circle the correct unit of measurement, इसमें सर्कल करना है आपने करेक्ट यूनिट को, ठीक है। फर्स्ट है जैसे distance between Delhi and Mumbai. मैंने अभी बताया था कि किसी शहर का मेजरमेंट हम किलोमीटर में करते हैं, तो वो हम किलोमीटर को सर्कल करेंगे। लेंथ ऑफ पेंसिल, पेंसिल का मेजरमेंट हम किससे करेंगे? सेंटीमीटर में। Okay, length of a park, park बड़ा होता है तो उसका मेजरमेंट हम किस में करेंगे? मीटर में। थिकनेस ऑफ बुक, बुक की जो मोटाई, थिकनेस होती है मोटी, मोटाई जो होती है, कहती है उसका मेजरमेंट हम किस में करेंगे? सेंटीमीटर में। जैसे ये होती है ना, जैसे ये मान लो, ये जैसे ये नोटबुक है, इसकी थिकनेस ये होती है, ये इसका मेजरमेंट हम किस में करते हैं? छोटी है ना, इसका मेजरमेंट हम किस में करते हैं? सेंटीमीटर में। उसके बाद है लेंथ ऑफ your desk, जिस डेस्क में आप स्कूल में बैठते हो उसको जो लेंथ का मेजरमेंट हम करते हैं सेंटीमीटर में। ओके, तो ये जो एक्टिविटी 2 है ना, आप बुक में ही करोगे। आज के लिए इतना ही काफ़ी है।